दोस्तों नमस्कार, स्टॉक मार्केट लर्नर्स में फिर से एक बार स्वागत है दोस्तों। आप लोगों को फर्स्ट पार्ट में जिस तरीके से हमने बताया कि ये पूरा कोर्स डिजाइन किया है स्विंग ट्रेड के लिए, पोजिशनल ट्रेड के लिए, उम्मीद है आपने फर्स्ट पार्ट जरूर देखा होगा, सुना होगा, समझा होगा। तो चलिए आज इस सेकंड पार्ट में स्टार्ट करते हैं कि स्विंग ट्रेड को कैसे समझना है, कैसे उसके ऊपर हमें डिसीजन लेके पोजीशन बनानी है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपनी कैपिटल का एक बास्केट तैयार करना होगा। कहने का मतलब कि आपको डिसाइड करना होगा कि मैं कितने अमाउंट से ट्रेड लेना चाहता हूं, पोजीशन ट्रेड में कितना अमाउंट ब्लॉक करना चाहता हूं। यह डिसीजन स्वयं एक ट्रेडर का होना चाहिए। लेकिन एज ए मेंटोर मैं आपको यह बोलूंगा कि आप अपनी कैपिटल, जो टोटल आपकी कैपिटल है, उसका एक ट्रेड में मात्र टेन परसेंट ही डिप्लॉय करें। Your total capital, suppose for example, ऐसे उदाहरण से समझिए, देखिए हम एक, आपको एक एग्जांपल एक स्लाइड पे हम आपको यहां पे दिखा रहे हैं। सपोज करिए ये मिस्टर ए है और मिस्टर ए के पास में टेन लाख रुपीस हैं। अब ये जो टेन लाख रुपीस हैं, अब टेन लाख के टेन लाख मिस्टर ए चाहते हैं कि मैं ट्रेड में डाल दूं, तो मिस्टर ए को टेन लाख का टेन परसेंट, टेन लाख का टेन परसेंट कितना हुआ? One lakh rupees. One trade में मिस्टर ए को वन लाख रुपीस ही डिप्लॉय करना है एज पर दिस स्लाइड। ठीक है दोस्तों, तो मेरा कहने का मतलब स्विंग ट्रेड को समझने के लिए आपको सबसे पहले आप अपने ट्रेडिंग अकाउंट में अपनी एक कैपिटल निर्धारित करें, अपनी एक पूंजी निर्धारित करें कि मैं पचास हजार से ट्रेड करूं या एक लाख से ट्रेड करूं या दस लाख से ट्रेड करूं। जो भी आपकी अपने सामर्थ्य है, अपनी बजट है, उसके हिसाब से सबसे पहले हमें स्विंग ट्रेड करने से पहले कैपिटल का एक जजमेंट लेना पड़ेगा कि हमें ये कैपिटल लगा के काम करना है।
दूसरे नंबर पे फुल डिसिप्लिन, वो ये कि कैपिटल का टेन परसेंट ही आप एक स्टॉक में, एक स्क्रिप्ट में डालेंगे। यदि आप उसका ऑप्शन लेते हैं या आप उसका कैश सेगमेंट में पोजीशन बनाते हैं, और यदि आप nifty के एक लॉट में पोजीशन बनाते हैं तो वहाँ भी मुझे लगता है दोस्तों जो आपको मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो एक लाख, एक लाख पांच हजार के आसपास है अभी। बीच बीच में मार्जिन्स आपको पता है रेशियो चेंज होती रहती है as per SEBI rules regulations. But हाल फिलहाल में अगर हम बात करते हैं तो लाख सवा लाख रुपए में आपका वन लॉट में बहुत अच्छा पोजिशनल ट्रेड nifty में भी हो जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब है कि one script is equal to ten percent of your total capital, ये अमाउंट आपको डिप्लॉय करना चाहिए एक स्क्रिप्ट में। अब समझते हैं कि आगे क्या करना है। आगे ये करना है कि हम एक ही बार में अगर हमने दस लाख रुपए की कैपिटल का चुनाव किया है तो हम टेन पोजीशंस बना सकते हैं। टेन पोजीशंस सभी में एक एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके। एज पर रूल्स रेगुलेशंस यदि हमारी रिस्क रिवॉर्ड पोजिशनल ट्रेड में वन इज टू थ्री रहती है, वन इज टू थ्री से नीचे की पोजीशंस हम इस कोर्स में ले ही नहीं रहे हैं, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप देखेंगे कि कोर्स के अंदर हमने कोशिश ये की है दोस्तों कि आप अच्छा रिवॉर्ड ले सकें और रिस्क आपको कम देना पड़े। तो अगर हमने टेन पोजीशंस बनाई और टेन में से हमारी फिफ्टी परसेंट भी चली तो भी हम at the end of the week profit में ही रहेंगे दोस्तों, because हमारी रिवॉर्ड रेशियो क्या है, वन इज टू थ्री। एक रुपया का लॉस हम झेल सकते हैं, बियर कर सकते हैं मार्केट में, लेकिन तीन रुपए का प्रॉफिट हमें मार्केट से चाहिए। तो टेन, अ, हमने पोजीशंस बिल्ड की, टेन पोजीशंस बनाई और उन टेन पोजीशंस में से यदि हम डिसिप्लिन फॉलो करें, देखिए सबसे बड़ी चीज इस कोर्स में, क्या मार्केट का कोई भी कोर्स करेंगे दोस्तों, वो है हमारा स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन।
डेडिकेशन, पेशेंस, सिर्फ और सिर्फ study base, rule base trading करेंगे, आप प्रोफेशनल ट्रेडिंग कर पाएंगे और अच्छे से उसको सीख पाएंगे। तो दोस्तों, यहां पे मैंने सेकंड पार्ट में आपको बताया कि आप स्विंग ट्रेड के लिए कैपिटल का चुनाव कैसे करें और कैपिटल में से कितना कैपिटल का परसेंटेज आप एक स्क्रिप्ट में रखें। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि स्विंग ट्रेड के लिए हमें किस टाइम फ्रेम के चार्ट का और कैसे उसका यूज करना है दोस्तों। तो प्लीज बने रहिए, नेक्स्ट पार्ट में हम मिलते हैं। इस पार्ट को ध्यान से सुनिए, समझिए और इसको।